नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल tyari Aapki में। दोस्तों, अभी का सबसे बड़ा सवाल केरल बाढ़ पीड़ितों के लिए कि सरकार ने आखिर विदेश से आने वाली राशि को क्यों नहीं स्वीकार किया, जो कि राशि थी 740 करोड़। यह एक अपने आप में काफ़ी बड़ी राशि है और इस राशि को नहीं स्वीकार करना और भी लोगों के लिए आश्चर्य की बात है। हम लोग आज के इस वीडियो में इसी टॉपिक पे चर्चा करेंगे, इसी के बारे में जानेंगे कि आखिर क्यों सरकार ने इसे स्वीकार नहीं किया, क्या यह सरकार का सही फैसला था या तानाशाही पूर्ण फैसला था। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि बात क्या है। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपको हम बता दें कि केरल की सरकार ने केरल में बाढ़ आया, उसके बाद से इसकी भरपाई के लिए, नुकसान के लिए एक बजट तैयार किया, जो कि अनुमानित जो था उनका 20 से बीस हजार करोड़ जो है वह उनको रीडेवलप करने के लिए इसकी राशि का अनुमान लगाया। केंद्र सरकार ने यह राशि दी 100 करोड़। केंद्र सरकार ने राशि पहले दी थी 100 करोड़, जिसे कि बाद में बढ़ा करके 500 करोड़ और कर दिया गया और यह टोटल राशि जो है वह अब 600 करोड़ हो गया है। अन्य राज्यों ने भी मदद के लिए आगे हाथ बढ़ाया और 10-10 करोड़ लगभग अधिकतम राज्यों ने जो अधिकतर राज्यों ने जो है वह 10-10 करोड़ जो है वह मदद की है। कुछ राज्यों ने 5 करोड़ की भी मदद की, 2 करोड़ की भी, जिसकी जिस जैसी क्षमता उस हिसाब से उस राज्य ने मदद की, यानी कि मदद के लिए सभी राज्य आए। कुछ राज्यों ने अन्य प्रकार से जैसे फूड ग्रेन दे करके भी मदद किया, जो कि तमिलनाडु ने किया था। अब इसी बीच एक खबर आती है बाहर से फंड की, बाहर से सहायता के लिए कुछ देश आगे आते हैं, जो कि राशि होती है 740 करोड़ की। तो हम जानते हैं कि कौन-कौन से देश आए इस, इसके लिए सहायता के लिए। तो इसमें सबसे बड़ा नाम है यूनाइटेड अरब अमीरात का, जिसने कि 700 करोड़, 700 करोड़ एक बहुत बड़ी अमाउंट होती है, 700 करोड़ जो है वह मदद के लिए पेशकश की। वहीं कतर जो है वह यहाँ 33, गलती से यहाँ 35 करोड़ जो है वह कतर ने मदद के प्रस्ताव रखा। वहीं शारजाह है, शारजाह ने भी जो है वह 4 करोड़। एक बात आपको यहाँ और गौर करने की बात है कि मालदीव जैसे देश ने भी 35 लाख की पेशकश की। मालदीव के और भारत के रिश्ते वर्तमान में जो है वो अच्छे नहीं चल रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद भी जो है वह मालदीव ने भी जो है वह 35 लाख रुपए की जो है वह पेशकश की।
इतनी बड़ी पेशकश होती है बाहर के देशों द्वारा, यानी कि 740 करोड़ अनुमानता है। अब इस राशि को सरकार जो है वह अस्वीकार कर देती है। आखिर क्यों अस्वीकार करती है, हम लोग जानते हैं इस कारण के बारे में। तो सबसे पहला कारण है अस्वीकार का, वह है कोई भी चीज़ फ्री नहीं होता है। यहाँ पे आप कह सकते हैं कि देश जब मदद कर रहे हैं तो ये फ्री की बात कहाँ है। तो सबसे पहले कुछ ना कुछ जो है वह किसी ना किसी के अंदर मन में होता है कि अगर हम कुछ दे रहे हैं तो इसका हमको लाभ मिले। कारण इसलिए कि फॉरेन रिलेशन में अलग-अलग मुद्दों पर भारत की सहायता की उम्मीद है। भारत एक बड़ा देश है इसलिए यह महत्वपूर्ण है। भारत जो है वो अधिकतर देशों के साथ इसका पार्टनरशिप है और यह कोई भी देश अगर देता है तो वह चाहेगा कि भारत जो है वह उसके पक्ष में जो है वह अपनी बात रखे, जो कि भारत के लिए यह सही नहीं है। केरल की जनता को इस बात से काफ़ी दुख है कि भारत ने सहायता नहीं स्वीकार कर उनके साथ धोखा दिया है, लेकिन वहाँ की जनता और वहाँ के सीएम को यह बात समझनी चाहिए कि अभी तो छोटा सा बेनिफिट इससे मिल लाभ मिल जाएगा, लेकिन भविष्य में जो है यह देश के लिए अच्छा नहीं होगा। तो यह इसके कारण जो है यह स्वीकार नहीं किया गया है, देश के द्वारा, केंद्र के द्वारा यह स्वीकार नहीं किया गया है। अब हम लोग बात कर लेते हैं कि आखिर नहीं स्वीकार करने के कारण और क्या है। जैसे इसमें पहला नाम आता है एनडीएमसी। एनडीएमसी का मतलब होता है नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट पॉलिसी। वह पॉलिसी जो कि डिजास्टर यानी आपदा का मैनेजमेंट करती है, इसी को कहते हैं एनडीएफसी। एनडीएमसी। एनडीएमसी क्या कहती है? एनडीएमसी जो है वह बतलाती है निपटने के लिए कैसे आपदा से निपटा जाए, कैसे आपदा से बचा जाए। सरकार अपील नहीं करेगी मदद के लिए पहले। यहाँ बात आ जाती है स्वाभिमान की। कोई भी यहाँ जो है वह भारत सरकार कभी भी पहले अपील नहीं करेगी कि उसे मदद चाहिए, लेकिन अगर कोई मदद करना चाहे तो केंद्र सरकार स्वीकार कर सकती है। यानी कि अगर कोई देश से मदद करना चाहे तो यह निर्भर करता है केंद्र सरकार पे कि केंद्र सरकार जो है वह मदद को स्वीकार करना चाहती है या नहीं चाहती है। तो हम लोग यहाँ पे पहले ही जान चुके हैं कि मदद स्वीकार नहीं करने के कारण ये है कि फॉरेन रिलेशन में भारत का महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण एक बड़ा सा देश है, तो इसलिए यह अस्वीकार का कारण हो सकता है।
अब बात करते हैं आखिर अब मदद कैसे प्राप्त हो। अगर कोई देश जो है वो बहुत दयालु है और वो चाहते हैं कि मदद करना है तो वो मदद कैसे करें, क्योंकि बहुत से ऐसे देश हैं जो कि मदद करने के लिए हाथ आगे बढ़ाते हैं, तो वो कैसे मदद करें। तो इसके लिए भी जो है वह यूनियन यूरोपियन यूनियन ने एक उपाय ढूंढा है, वह है इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी यानी कि I R C S. इसके द्वारा जो है वह एक लाख नब्बे हजार यूरो की मदद जो है वह की गई है। यूरोपियन यूनियन ने जो है वह एक लाख नब्बे हजार यूरो की मदद जो है वह की है। इसके बाद का उपाय आता है वह है प्राइवेट चैनल के द्वारा। प्राइवेट चैनल के द्वारा जो लोग विदेश में रह रहे हैं, यानी कि केरल के अगर कोई विदेश में रह रहे हैं, वो चाहते हैं मदद करना, वो चाहते हैं मदद करना तो वो कर सकते हैं। सेकेंड थर्ड है एनजीओ के द्वारा। अगर एक एनजीओ के द्वारा कोई फंड भेजते हैं तो वो जो है वह कर सकते हैं। इसके बाद आता है सीएम डोनेशन फंड के द्वारा। सीएम डोनेशन फंड के द्वारा भी जो है वह कोई मदद कर सकते हैं। अभी भी एक आपके पास सबसे बड़ा सवाल यह है कि आखिर यूएई यूनाइटेड अरब अमीरात इतनी बड़ी मदद क्यों करना चाहता है। 700 करोड़ एक बहुत बड़ी अमाउंट होती है, तो आखिर इसके पीछे क्या कारण है? इसके पीछे यही कारण है कि यूनाइटेड अरब अमीरात में केरल के बहुत से लोग काफ़ी दशकों से वहाँ पे कार्य कर रहे हैं, अभी भी वर्तमान में वहाँ पर वो हैं, तो उनको अपने देश के अपने लोगों के प्रति जो है वो प्रेम है, तो इसलिए वे मदद के लिए जो है वो आगे आ रहे हैं। और वहाँ की सरकार भी चाहती है कि यह मतलब राज्य जो है वह काफ़ी शिक्षित है, डेवलप है, तो यहाँ के लोगों को मदद किया जाए। लेकिन जियोपॉलिटिक्स फॉरेन रिलेशन के कारण जो है वह सरकार जो है वह स्वीकार नहीं कर रही है, जो कि देश हित के लिए वहाँ के लोगों को यह समझना चाहिए कि भले ही इसका लाभ जो है वह एक शॉर्ट समय के लिए होगा, लेकिन इसका आगे जो है वह फ्यूचर में जो है वह देश के लिए अच्छा नहीं होगा। उम्मीद करते हैं कि आपको हमने अपने वीडियो में सभी चीज़ें बता दी हैं और आपको यह वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। अगर ये information आपको अच्छी लगी है तो दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसी ही information पाने के लिए एजुकेशन से रिलेटेड आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसके बगल के बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि कोई भी एजुकेशन वीडियो जो है वह आप तक सबसे पहले पहुंचे। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।